नमस्कार दोस्तो एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ ग्यान हेल्थ केर चैनल में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम महुआ के ऐसे ऐसे फैदे आप लोगों को बताएंगे जिसको आप जानकर चोग जाएंगे कि महुआ के इतने भी सारे फैदे भी होते हैं तो दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सस्क्राइब जरूर कर लिजेगा और वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा दोस्तो महुआ का पेड उत्तर भारत के मैदानी इलाकों में जंगलों में बड़े पैमाने पर पाया जाता है इसकी लंबाई लगवग 20 से 25 मीटर तक उंचा होता है यह एक बहुती तेजी से बढने वाला पेड है इसको अंग्रेजी में बटर नट ट्री, हिंदी में महुआ, महुआ, लुपताई कहा जाता है इसमें पोशक ततो की बात किया जाए तो महुआ में परचूर मातरा में बिटामिन C, केल्सियम, फास्पोरस, आयरन, एंटी, अक्सिडेंट, आदि बहुर भी बहुत सारे पोशक ततो पाये जाते हैं तो चलिए दोस्तो वीडियो में ज्यादा देरी न करते हुए सीधे आपको इसके फायदे के बारे में बताते हैं दोस्तो महुआ फॉल पूर्सों के लिए एक चमतकारी अश्दी हैं इसे से पूर्सों से संबधित सभी गुप्त रोगों को पुरी तरह से ठीक किया जा सकता हैं जैसे कि पूरुस कमजोरी, सिग्रपतन की समस्या, सुकराणों की कमी, धिलापन की समस्या आदि सभी गुप्त रोगों को पुरी तरह से ठीक किया जा सकता हैं इसके लिए आपको क्या करना है कि महुआ को अच्छे से धूप में सुखा कर, कूट कर, इसका चूड त्यार कर लेना है। अब इस चूड को रोजाना रात में सोते समय, 20 ग्राम की मातरा में दूद के साथ फंकी लेना है। इसका प्रियोग आप लगा तार 15 से 20 दिनों तक करते हैं तो, आपके पुरुष से जुड़ी हर एक गुप्त समस्या पुरी तरह से ठीक हो जाएगी। इसके बाद या हमा हुआ दातों के लिए भी एक चमतकारी असदी हैं। अगर हम इसके तहनियों को तोड कर इसका दातुन करते हैं तो, दातों के हर एक रोग पुरी तरह से ठीक हो जाएगी। इसके बाद या हमा हुआ चोट मोच के लिए भी बहुती अच्छी असदी हैं। इसके लिए महुआ के छाल को काट कर, इसमें थोड़ी सी मात्रा में हल्दी और चुना मिला कर, इसको गरम करके चोट मोच वाले आस्थान पर लेप करने से, चोट मोच की समस्या बहुती जल्दी ठीक हो जाएगी। इसके बाद यह महुआ पेट के खीडी के लिए भी बहुती अच्छी असदी हैं। इसके लिए महुआ के पतियों को पीश कर, इसका रस निकाल कर, रोजाना 5 ग्राम की मात्रा में लागातार 3 दिनों तक सेवन करना होगा। पेट के खीडी की समस्या पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना हैं। आप से जल्द जोड़ेंगे एक और नए वीडियो के साथ तब तक के लिए आप सभी लोगों को एक बार फिर से धनी बार।